सिकंदराबाद और पुलिस बाइक सवार बदमासों की बीच रवी वार देर रात मुटभेड हो गई क्रॉस फाइरिंग में पुलिस ने लूट में वंचित चल रहे 15,000 के इनामी अपरादी को गिरफतार किया है बदमास पुलिस को गोली लगने से घायल हो गया उसके कबजे से अवैद असलह कार्टूस बाइक बनामत की गई है पुलिस ने आरोपी को सरकारी एस्पिताल में भरती करा है सिकंदराबाद CEO विकास PS चोहान ने बताय कि जनपत में अपरादियों के विरुद अभियान चलाया जा रहा है इसी के तहट रातरी में सिकंदराबाद पुलिस सिरोधन रोड पर संदिक दवाहनों की चेकिंग में लगी हुई थी उसी समय एक व्यक्ती बाइक पर सवार होकर आता दिखाई की दिया जिसे रोकने का इशारा किया तो बाइक सवार बदमास तेज गती से भागने लगा पुलिस ने बदमास का पीछा किया तो बाइक सवार ने बाइक को तेजी से संत पुरा नहर की तरफ मोरने का प्रयास किया उसकी बाइक फिसल कर गिर गई, बदमास ने अपने आपको गिरता देख पुलिस टीम पर जान से मानने की निया से फाइरिंग की पुलिस की जवावी फाइरिंग में बदमास गोली लगने से घायल हो गया, उसे गिरफतार कर लिया गया सियो ने बताए कि आरोपी की पहचान इर्फान पुत्र सौकत निवासी महला पिरखा मुलावठी के रूप में हुई है, उसे उपचार के लिए जिला अस्पिताल में भड़ती कराए गया है, उसके पास से एक बाइक बरामत की गई है, सियो विकास पियस चोहान ने बताए कि गिरफतार आरोपी इर्फान लूट के मामले में वंचित चल रहा था, बदमास सातिर अपरादी है ततथाना कोत्वाली नगर में एक लूट के मामले में वंचित चल रहा था, उस पर स्सपि ने 15,000 रुपे का इनाम घोसित किया था, आरोपी के पास से एक तमंचा 315 बोर क कार्टूज बरामत की गई है, आरोपी के विरुद कोत्वाली नगर गुलावठी वा सिकंदराबाद में अपराधिक मामले दर्ज हैं, आज ठाना पुलिस सिकंदराबाद द्वारा सिरोधन पटपट चेकिंग करी जा रही थी, तभी एक संदिक बाइक को रोपने का इशा संदिक की फैचान हुई है, इर्फान कुत्र शौकर, यह है, बारा सो उन्यासी पटा सत्रा कोत्वाली नगर से लूप का मुल्जी में, वांचित चल रहा है, अठारा का इनामी है, 15,000 गाइनामी है, जिसको आज पुलिस द्वारा पकड़ा गया, वो पेड़ में है, गायल हुआ है, इसको CSC भेज दिया गया, आगे की अग्रिम कारवाई पुलिस सिकंदराबाद पुलिस द्वारा की जा रहे है,